Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel guys, tarot with Shivi triple eight. Dear, अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूँगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। गाइस एक जनरल कलेक्टिव और Timeless रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिएगा। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी जोडियक साइंस के लिए भी। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग को। आ, देखते हैं क्या निकल कर आता है, आपके पार्टनर की क्या करंट एनर्जीज हैं, स्पेशली हरिहर आपको क्या गाइड करना चाहते हैं। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है, क्या सोच रहे हैं, प्लीज़ हरिहरा गाइड मी। पहली लाइन चैनल हुई, ज़िंदगी थम सी गई है, ठीक है, ज़िंदगी रुक सी गई है। ओके, हम्म, बहुत धीरे धीरे चीज़ें हो रही है, बहुत स्लो, बहुत स्लो प्रोसेस एकदम ही स्लो हो चुका है। मतलब जैसे ज़िंदगी में कुछ परिवर्तन सा महसूस ही नहीं हो रहा है, जैसे कुछ इस पर्सन को लग रहा है कि कुछ हो ही नहीं रहा है लाइफ में, ठीक है, बहुत स्लो स्लो चीज़ें हो रही हैं। या फिर हम ये कह सकते हैं कि आपके अभी आपके पर्सन के अंदर पास्ट तक बहुत ज़्यादा जान थी, जानने का, जान का मतलब हो गया कि बहुत ज़्यादा जब इंसान खुश होता है ना तो वो चीज़ों में एफर्ट्स लगाता है, मुझे ये भी करना है, मुझे ये भी करना है, मुझे इस तरीके से करियर करना है, इस तरीके से चीज़ें करनी है, एक्साइटमेंट होता है। बट uh, जब you know एक एक इंसान की अंदर क्वालिटी आ जाती है ना कि जब उसको थोड़ी परेशानी आती है, क्वालिटी है ही वो इंसान के अंदर होती ही है कि जब उसको परेशानी आती है तो अब मेरा मन नहीं लग रहा, ठीक है, अब मेरा मन ही नहीं लग रहा, सो वो वाली एनर्जी है ये। ओके, मुझे लगता है आज के दिन में आपके पर्सन यूनिवर्स से ऐसा सवाल कर रहे हैं कि आपको उनकी लाइफ में क्यों भेजा। अक्सर करके आप क्वेश्चंस करते हो इस तरीके के कि आपके पर्सन उसे क्यों मिलाया, ठीक है, क्यों उनको आपकी लाइफ के अंदर भेजा, क्या कारण था, और अगर भेजा तो क्यों ले लिया, क्यों वापस कर मतलब ले लिया, इस तरीके से सवाल आप करते हो। आज के दिन में ऐसा नज़र आता है कि आपके पर्सन ने इस तरीके से क्वेश्चंस किए हैं यूनिवर्स के साथ बहुत सारे। एक क्वेश्चन जो मुझे नज़र आया है वो ये कि आप इस पर्सन से क्यों मिले, ठीक है, आ, मतलब आप दोनों को क्यों मिलाया, ठीक है, आपको जब लाइफ में एक नहीं करना था तो अच्छे भले हम जी रहे थे तो जीने देते, हमको मिलाया क्यों, ठीक है ना। तो ये यूनिवर्स से किया गया सवाल आज के दिन में आपके पर्सन का। ये पर्सन ऐसा भी कहने की कोशिश कर रहे है कि ज़िंदगी में पहले ही कम परेशानी नहीं थी, पहले ही ज़िंदगी में मुझे बहुत कुछ मिला है, बहुत कुछ मैंने देखा है, ये देखने की और सहने की क्षमता या हिम्मत मेरे पास नहीं थी।
ओके, यहाँ पर सात नंबर बन गया है। ओके, यूनिवर्स आपके पर्सन को आपके थ्रू कुछ चीज़ें बताने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर कहीं ना कहीं आप इस पर्सन की लाइफ में एक एग्जाम्पल बनते जा रहे हो हर एक चीज़ का, ठीक है। क्योंकि देखिए यहाँ पर ऐसा है कि आप कनेक्शन में रहे हो तो ऐसा नहीं है कि आपके पर्सन आपकी तकलीफ़ों के बारे में, आपके बैकग्राउंड के बारे में, आपकी फैमिली लाइफ के बारे में, आपकी फाइनेंशियल लाइफ के बारे में, मतलब ऐसा नहीं है कि आपके पर्सन आपके बारे में कुछ जानते नहीं हैं। ऑफकोर्स वो आपके बारे में सब कुछ जानते हैं। तो यहाँ पर ऐसा कुछ मैसेज निकल कर आ रहा है ना कि जैसे वही सेम सिचुएशन आपको, जैसे एक एक प्रॉब्लम है, ठीक है, मैथ्स टीचर है कोई, उसने एक प्रॉब्लम है, वो एक प्रॉब्लम आपको भी दी और आपके पार्टनर को भी दी, सेम प्रॉब्लम। उस प्रॉब्लम को आपने सॉल्व कर लिया बट आपके पर्सन सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। तो जैसे यूनिवर्स कह रहा है, जैसे वो मैथ्स टीचर है ना, वो एग्जाम्पल दे रहा है कि देखो इस बच्चे ने कर लिया, तुम क्यों नहीं कर पा रहे हो, तुम्हारे पास भी तो सेम प्रॉब्लम आई है, ठीक है, जब उसने सॉल्व कर ली तो तुम सॉल्व क्यों नहीं कर पा रहे हो। तो कुछ ऐसा यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है, जैसे यूनिवर्स हर चीज़ का एग्जाम्पल आपको ही बनाते जा रहे हैं उनकी लाइफ में कि अगर उसने कर लिया तो तुम क्यों नहीं कर पा रहे हो। मतलब बेसिकली यूनिवर्स आपके पार्टनर को आपके थ्रू इंस्पायर करने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पर ऐसा मैसेज है। ओके, यहाँ पर आपके पर्सन, आपको पता है जैसे मैंने फीनिक्स राइजिंग की कई बार बात की है, बहुत सारे लोग को फीनिक्स के बारे में मालूम है, तो यहाँ पर कुछ वैसा ही है गाइस, आप उस, अ, उस तरीके से यू नो मतलब राइज कर रहे हो, ठीक है, ये मैसेज आ रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पर ऐसे लोग हैं सिक्सटी सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट लोग जो राइज कर रहे हैं, ओके, और मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत कम राइज कर रहे हैं, इनफैक्ट मुझे ऐसा लगता है काफ़ी ऊपर आप उठ चुके हो। और मुझे तो यहाँ इतना डिस्टेंस नज़र आ रहा है कि मैं क्या ही बोलूँ, मुझे रीडिंग में मतलब आपके पर्सन बहुत दूर से खड़े होकर देख रहे हैं, ऐसे एक, एक ऐसे समझ लीजिए ऐसे एक बच्चा है जो किसी, अ, टावर की हाइट को देख रहा है, इस तरीके से मुझे मैसेज मिल रहा है। तो जैसे आप बहुत आगे निकल आए हो, बहुत ही आगे निकल आए हो, ओके। यहाँ पर ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन के साथ साथ उनकी फैमिली वाले या फिर उनके, अ, यू नो जो भी है, आई थिंक मुझे यहाँ पर ऐसा मैसेज मिल रहा है कि बहुत सारे लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, नोटिस कर रहे हैं, अ, यू नो, अ, बेसिकली आप बहुत सारे लोगों को इंस्पायर कर रहे हो। एक चीज़ और बोलूँगी, अगर आपके खिलाफ कुछ गलत बातें हुई हैं पास्ट में, या फिर आपने, आपको लोगों ने गलत नज़र से देखा है, गलत तरीके से समझा है, या फिर आपकी गलत इमेज पोर्ट्रे हुई थी लोगों के सामने, लोगों ने आपकी गलत इमेज बना ली थी अपनी नज़रों में, आपके प्रति गलत धारणाएं बना ली थी, तो यूनिवर्स ने उस चीज़ को यहाँ पर प्रूव कर दिया है, ठीक है। मतलब देखिए एक, एक बहुत अच्छी, बहुत अच्छे एग्जाम्पल था। कल मैंने एक अच्छा, एक, एक अच्छी लाइन बोली थी, बहुत सारे लोग को पसंद आई है, ठीक है। यहाँ पर भी एक बड़ी अच्छी लाइन मेरे को मिल रही है, जैसे you know justice का मतलब वो नहीं है जो हम समझते हैं, यानी कि न्याय का मतलब वो नहीं है कि आपको किसी ने चोट दी और उसको भी चोट मिल गई, ये जस्टिस नहीं होता है। जस्टिस का मतलब होता है कि आप जो हो वो दुनिया को दिख जाए। जैसे आ, हो सकता है बहुत सारे लोगों ने आपको गलत समझा, बहुत सारे लोगों ने आपके आपके खिलाफ बातें भी कर ली हों, बहुत सारे लोगों ने आपको गलत तरीके से जज भी कर लिया हो, बहुत सारे लोगों ने आपके you know आपकी अच्छाई पर उंगलियां उठाने की कोशिश की हो, आप, आप गलत नहीं थे फिर भी गलत ठहराने की कोशिश की हो, और यूनिवर्स ने ले जाके वो सारी चीज़ों को प्रूव कर दिया। क्योंकि देखिए एक और चीज़ है कि जो जैसा है वो वैसा ही रहता है, ठीक है। दिखावा इंसान पाँच दिन कर लेगा, दस दिन कर लेगा, पंद्रह दिन कर लेगा, ठीक है, बट रियल सोना रियल ही होता है, ठीक है। अब कोई कहे कि तांबा सोने की तरह चमक रहा है तो वो दूर से ही चमक रहा है, पास जाकर देखोगे तो समझ ही जाओगे। तो कुछ वैसी एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है। I hope आप समझ गए इस मैसेज को कि आ, मतलब यहाँ पर यूनिवर्स ने जिन लोगों ने आपको सोचा था कि आप ऐसे हैं आप वैसे, उन्हीं के सामने आपको उठाकर दिखाया है यहाँ पे, ठीक है। ये मैसेज किसके साथ रेजोनेट कर रहा है डियर, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर जानना है, because ये ये रियल जस्टिस, ठीक है। यहाँ पर नाइट ऑफ वॉन्ड्स आया है। इस वक्त में काफ़ी सारे लोग आपको बहुत ज़्यादा पैशनेट, बहुत ज़्यादा you know अपने काम के प्रति आप बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर मतलब नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है, तो जैसे आप बहुत तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहे हैं पैशन की तरफ, ठीक है। और मतलब you know बहुत सारे लोग आपकी तरफ भी आ रहे हैं इस वक्त में, ऐसा भी मैसेज मिल रहा है। मतलब काफ़ी सारे लोग आ रहे हैं आपकी तरफ, आपकी तरफ काफ़ी सारे प्रपोजल्स भी आ रहे होंगे आपको। जहाँ पहले कोई नहीं पूछता था, अभी पूछने वाले काफ़ी सारे लोग होंगे। सो ये वाली एनर्जी यहाँ पर है। आपके पर्सन भी आपकी तरफ बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हुए नज़र आ रहे हैं। एक्चुअली ना रियल जस्टिस यही है गाइस कि जिसने आपको नहीं समझा या जिसने आपको बहुत कम समझा, अगर आप उसे इंस्पायर कर दिए ना अपनी लाइफ के अंदर, तो आप मानिए कि रियल जस्टिस हुआ है। मतलब जैसे आपके पर्सन ने जाना कि आपके बस की नहीं है कुछ, लेकिन बाद में आपका पर्सन आपसे ही इंस्पायर हो रहा है, तो इसको कहते हैं रियल जस्टिस। जस्टिस का मतलब वो नहीं है कि आप उसकी वजह से रोए और वो आपकी और वो किसी और की वजह से रोया और हो गया justice. No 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 no, ये जस्टिस नहीं है, ये जस्टिस का सही तरीका ही नहीं है, क्योंकि ये जस्टिस हुआ तो फिर हमें क्या मिला? कुछ नहीं, है ना। मतलब मेरे व्यूअर्स को क्या मिला, ठीक है। कोई और रोया इससे आपको क्या मिल जाएगा? कुछ नहीं, कोई खुशी नहीं मिलेगी। रियल जस्टिस तो वो है ना कि जहाँ आपको लोगों ने गलत समझा वहाँ आप राइट प्रूफ हो गए, ठीक है। ये यहाँ पर मैसेज है। यहाँ पर एस ऑफ कप्स बना है और वो भी बहुत मतलब बहुत बड़ा कप बना हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पर ऐसा भी है गाइस कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे वो क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी आती है ना, वो उसके पास एक कप होता है और वो you know उसके पास बहुत ज़्यादा लव है, ठीक है। अब बस इंसान नहीं है उसके पास उस लव को देने के लिए। तो यहाँ पर एस ऑफ कप्स की एनर्जी, हम कहते हैं ना कि जो आप बांटते हो वो लौटता है, राइट। तो अगर आपने बहुत प्यार बांटा है तो आपकी लाइफ में ना एस ऑफ कप्स की एनर्जी है जो दिखा रही है, एस न्यू बिगनिंग की बात करता है। और कप में हम इमोशंस और इमोशंस और लव की बात करते हैं, कप्स की एनर्जी। तो यहाँ पर ना आपकी तरफ ऐसे लोग बहुत सारे हैं इस वक्त में जो आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, जो आप में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, ठीक है। देखिए ये भी एक बड़ा अच्छा मैसेज है। अगर आप में से काफ़ी सारे लोग बहुत अच्छे से राइज कर रहे हैं तो एक बात आप नोटिस कीजिएगा कि उगते हुए सूरज को सब सलाम करते हैं, ठीक है। <laughs> मतलब जब आपके पास कुछ नहीं होता आपको पूछने वाला कोई नहीं होता है, लेकिन जब आपके पास बहुत कुछ होता है तो आपको पूछने वालों की कतार बहुत लंबी होती है। तो वो एनर्जी है ये, कतार मीन्स लाइन, ठीक है। <laughs> मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं बहुत धीरे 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 बोलूँ, लेकिन जब मैं बोलती हूँ ना तो मतलब वो कहते हैं ना कि जब चैनल होता है ना तो वो एक स्पीड स्पीड में ही आता है। और तो वो ठीक है यार, जितना हो ना एडजस्ट कर लिया करो। <laughs> जब बहुत ज़्यादा स्पीड लगे तो अपने जो वीडियो अपना नॉर्मल स्पीड पे सुन लिया करो। ओके, आपके जो पर्सन है वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि इन्होंने पास्ट में ही आपको अपना बनाने की कसम क्यों नहीं खाई। <laughs> ठीक है, यहाँ पर एक सॉन्ग चैनल हुआ है, तुम्हें अपना बनाने की कसम खाई है, अब खाई है, ठीक है, या फिर अब खा रहे हैं, या फिर अब इंटरेस्ट आ रहा है, तो पहले ही क्यों नहीं खाई थी, ठीक है। मतलब ये है कि दुनिया में अपने आप को प्रूव करना पड़ता है गाइस, ठीक है। कल मैंने जो रीडिंग की थी ना अपने दूसरे वाले चैनल पे, तो वो कुछ लोगों को ट्रिगर कर गई, ठीक है, क्योंकि वो देखिए वहाँ पर बहुत सारे शेडोज़ हैं जो आपके हाईलाइट हो जाते हैं, जो आपके you know कुछ ऐसे डार्क डार्क जो आपके बहुत ही ज़्यादा डार्क शेडोज़ हैं, ठीक है, वो भी आपके ट्रिगर हो जाते हैं।
तो हर बार अच्छे ही सुनने को नहीं मिलता है आपको रीडिंग में, ठीक है, क्योंकि यूनिवर्स है जो भी चैनल करेंगे वो बोलना पड़ता है। तो कई बार आपको भी रीडिंग में सुनने मिल जाता है कि मेरे अंदर क्या कमी है। तो कल कुछ लोग ट्रिगर हो गए थे उस रीडिंग से, ठीक है, जो मैंने की थी अपने दूसरे वाले चैनल पे, और बहुत ही ज़बरदस्त रीडिंग थी वो। उसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें पता चल जाएंगी जहाँ पर आप गलती कर रहे हो या फिर आपको गलती नहीं करनी है, ठीक है। हम्म यहाँ पर ना कुछ ऐसा मैसेज आ रहा है जैसे मान लीजिए दो रास्ते हैं और इधर से आपको चढ़ना है, इधर से आपके पर्सन को चढ़ना है। बेसिकली ऐसे कहा जा रहा है कि यहाँ पे आपकी तरफ सीढ़ियाँ लगी हुई हैं, यहाँ पर आपके पर्सन की सीढ़ियाँ लगी हुई हैं और ऊपर तक आपको पहुँचना है और कोई टास्क कंप्लीट करना है, ऐसे कुछ यहाँ पर मैसेज आ रहा है। तो यहाँ पर क्या निकल कर आ रहा है कि आपका पर्सन वहाँ पर अभी नीचे ही खड़ा है और वो देख रहा है कि आप यहाँ से चढ़कर, सीढ़ियों पर चढ़कर ऊपर उस जगह पर पहुँच गए। बेसिकली ये मैसेज आ रहा है सोल पर्पस के लिए। देखिए अगर आप you know आप दोनों का ही सोल पर्पस है फॉर एग्जाम्पल, तो आपने वो टास्क कंप्लीट कर लिया, आप अपने सोल पर्पस तक पहुंच गए या फिर मतलब ऑलमोस्ट पहुंचने वाले हैं, आप उस रास्ते पर चल दिए, क्योंकि मुझे तो लग रहा है कि पहुंच ही चुके हैं आप, मुझे टॉप पे नज़र आ रहे हैं। आपका पर्सन अभी से अभी भी नीचे खड़ा होकर वहां तक देख रहा है, लग, लगता है आपका पर्सन कंफर्ट जोन को छोड़ ही नहीं पा रहा है, यानी कंफर्ट से बाहर नहीं आ पा रहे हैं। कार्ड्स लेकर और बता, प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं। देखिए गाइस, पहला मैसेज तो है कि आपका पार्टनर आपको स्टॉक बहुत ज़्यादा कर रहा है आज के दिन में, काफ़ी ज़्यादा स्टॉक कर रहा है। दूसरा मैसेज ये है कि आ, आपके पर्सन आज के दिन में ये भी सोच रहे हैं कि आपसे मूव ऑन करके नहीं जाना चाहिए था, ठीक है। पहली चीज़ आपको स्टॉक करना, दूसरी चीज़ ये सोचना कि आपसे मूव ऑन नहीं करना चाहिए था। ये तो गाइस यहाँ पर जितने लोग भी हैं ना जिनके पर्सन उनसे मूव ऑन करके गए हैं या फिर you know connection में आने के बाद सिर्फ एक एक फ़न के साथ निकल लिए हैं, इन सब की तो यूनिवर्स अच्छे से लगाएगा, ठीक है, वाट लगाएगा, क्योंकि ये गलत है, ठीक है। आपको किसी किसी के साथ विश्वास में आने के बाद ये काम करना नहीं चाहिए था।
यहाँ पर कार्ड है एट ऑफ पेंटिकल्स का। वही जो मैंने आपसे बोला ना कि आपके पर्सन सोच रहा है कि पहले ही आपके साथ कनेक्शन पर काम करना चाहिए था, ठीक है। मतलब ये है ना कि पर्सन ऐसा सोच रहे हैं कि इनको, इन्होंने आपको इग्नोर किया, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं इन्होंने आप में कुछ भी नहीं देखा, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, ये तो सच बात है ना। अगर कोई इंसान आप में कुछ देख रहा होता तो वो आपके लिए एफर्ट्स लगाता ना। अगर हम किसी चीज़ को पाना चाहते हैं तो हम उसमें एफर्ट्स लगाते हैं, उस चीज़ को अपनी रखनी, अपनी लाइफ में रखने का कोशिश करते हैं, प्रयास करते हैं। जब हम उसमें कुछ नहीं देख रहे होते हैं तो हम उसको let go कर देते हैं कि जाना है तो जाओ, ठीक है। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं हम ऐसा सोच रहे हैं कि तुम जाओगे तो भी आ, हम अपनी लाइफ में आराम से रह सकते हैं, तुम्हारे जाने ना जाने से मेरे को कोई ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। जब हम किसी चीज़ के लिए ऐसे सोच लेते हैं तो हम उस चीज़ में एफर्ट्स नहीं लगाते डियर, ठीक है। तो वही एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है कि आपके पर्सन हमेशा ये सोचते रहे, ठीक है। आज भी जैसे ये पर्सन बस खड़े होकर सोच ही रहे हैं, ये पर्सन ऐसा सोच रहा है कि हम ऐसा सोचते ही रहते हैं तो you know हमारी जगह एक्शन थोड़ी ना कोई और लेगा। मतलब कहने का ये है कि इतना क्या ये पर्सन को क्लैरिटी चाहिए अपने दिमाग के अंदर कि ये पर्सन सोचते ही रहते हैं और ये ऑफर आप तक जा नहीं पाता है, ठीक है ना। ये चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। मुझे ऐसा लगता है कि इस पर्सन के अंदर एक क्वालिटी है कि इस पर्सन को हर चीज़ पूरी तरीके से अलाइनमेंट पे चाहिए, तभी ये पर्सन एक्शन में आते हैं, ठीक है। मतलब एक होता है ना कि इंसान को पूरा क्लियर दिखना चाहिए सब कुछ, उसके बाद वो एक्शन लेता है। अगर उसको लग रहा है कि ये दुखी हो जाएगा, वो दुखी हो जाएगा, यहाँ बात नहीं बनेगी, वहाँ बात नहीं बनेगी, ऐसा व्यक्ति एक्शन में नहीं आता अगर उसके दिमाग में बहुत सारा लोगों को सोच कर डिसीजन लेने की आदत है तो। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर इस इंसान में नज़र आ रही है, ठीक है। फिलहाल तो ये पर्सन आपको बहुत स्टॉक कर रहे हैं, आप इस पर्सन को काफ़ी इंस्पायर कर रहे हो, इस पर्सन को आप इतना इंस्पायर कर रहे हो कि आपको देख देख कर मेहनत करने लगे हैं। ऐसा भी देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे लोग स्टार की तरह चमक रहे हैं, आपका पर्सन आपको स्टार ही देख रहा है, ठीक है। ये बड़ा अच्छा मैसेज है, ठीक है। असली ना, असली बेसिकली असली आ, हम कहते हैं उसको असली जस्टिस यही है, जहाँ पर इंसान ने आपको ना समझाओ कुछ और आपसे ही इंस्पायर होने लग जाए, वो समझ लो, जो समझ लीजिएगा लाइफ का रियल जस्टिस है, ठीक है। कि पहले आपको कुछ नहीं समझा गया और फिर आपसे ही इंस्पायर हो रहे हैं, तो ये यहाँ पर नज़र आ रहा है, ठीक है। कल किसी का एक और सवाल आया था डिवाइन पार्टनर के बारे में। देखिए डिवाइन पार्टनर का मतलब समझ लीजिए पहले, डिवाइन मतलब दिव्य, राइट, पार्टनर मतलब दिव्य इंसान, ठीक है। अब दिव्य क्या है, दिव्य क्या है मतलब दिव्य मतलब पॉजिटिविटी, दिव्य मतलब आपके सात्विक गुण, सकारात्मक ऊर्जा। ये कब आती है, ये कब आती है जब आपकी लाइफ में आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली ग्रो करते हैं, ठीक है, तब ये चीज़ें आपके अंदर आती हैं, ठीक है। तो एक ऐसा इंसान जो आपकी लाइफ में आया और आपकी लाइफ में आपको you know उसने आपके अंदर की दिव्यता को ट्रिगर कर दिया, यानी आपके अंदर की दिव्यता को जगा दिया, ठीक है, और आपकी लाइफ में आकर उसने आपको सकारात्मक बनने पर मजबूर कर दिया, आपकी लाइफ में आकर उसने आपको पॉजिटिव पाथ दे दिया। <clears throat> और कहीं ना कहीं ईश्वर से जोड़ दिया बेसिकली, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि आपको करना क्या है यहाँ पर कि आपको अपने ऊपर काम करना है, उनको अपने ऊपर काम करना है। यहाँ पर ना डिवाइन पार्टनर को लोग एक बॉडी के लेवल पर देख लेते हैं, जबकि वो एक सोल कनेक्शन होता है। सोल कनेक्शन मतलब वो इंसान आपकी सोल ग्रोथ के लिए आया था, ठीक है। <clears throat> और आप सिर्फ और सिर्फ अभी तक उसकी बॉडी देख रहे हैं क्योंकि आपकी चेतना अभी थ्री डी की है, मतलब थ्री डी कॉन्शियसनेस, ठीक है। सो जब लोग बात करते हैं कि मैम डिवाइन पार्टनर जो हमारे हैं <clears throat> उनके साथ फ्यूचर का क्या सीन होता है, देखिए उस इंसान का उद्देश्य सबसे पहले ये था आपके जीवन में आने का कि आपको जागृत किया जाए, यानी कि आपकी सोल ग्रोथ की जाए। उसके बाद का जो प्रोसेस है वो हम कहते हैं कि यूनिवर्स के हाथ में है, या फिर आपका जैसा सोल कॉन्ट्रैक्ट होता है उस व्यक्ति का, उस व्यक्ति के साथ, ठीक है। क्योंकि सोल कॉन्ट्रैक्ट आपका कर्म के आधार पे होता है, ना कि आपकी इच्छा के आधार पे, ठीक है। उसके साथ जैसा सोल कॉन्ट्रैक्ट होगा उसके साथ चीज़ें आगे जाकर वैसी ही जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों को डिवाइन पार्टनर को लेकर एक क्वेश्चन होता है कि वो होते क्या हैं, ठीक है। देखिए वो ऐसे होते हैं कि कहीं ना कहीं ईश्वर ने आपकी लाइफ में किसी इंसान को भेजा आपको आपसे ही मिलवाने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ है, ठीक है, आपके अंदर की दिव्यता को जगाने के लिए, आपके अंदर की डिवाइन क्वालिटीज़ को बाहर निकालने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। आप इस पर मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन अभी नहीं कर रही क्योंकि हम अभी रीडिंग कर रहे हैं। इस पर मैं बहुत अच्छे से आपको बताऊंगी जब आ, कभी ये टॉपिक आएगा, ठीक है। अभी फ़िलहाल रीडिंग कर लेते हैं, मैं और कार्ड्स देखना चाहती हूँ। यहाँ पर आप दोनों की डिवाइन मैरिज होनी है गाइस, और मुझे ऐसा लगता है कि वो डिवाइन मैरिज दो तीन कारणों से रुकी हुई है, ठीक है। एंजल्स के मैंने कार्ड निकाले थे क्योंकि पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा था कि इंसान आपकी तरफ आना भी चाहता है और आता भी नहीं है और you know भागता भी है। मतलब यहाँ पर कुछ ऐसा है कि ये पर्सन अपनी लाइफ में भी खुश नहीं है, आप अपनी लाइफ में भी खुश नहीं हो, ये पूरी तरीके से आ भी नहीं पा रहे हैं और जा भी नहीं पा रहे। तो यहाँ पर कुछ अटका हुआ है, ठीक है, कुछ मतलब ब्लॉक बना हुआ है। तो जब मैंने उसको निकाला तो मुझे यहाँ कार्ड निकल कर आया फैमिली लीनेज का, ancestral karma is clearing out. यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आप दोनों के बीच में, कनेक्शन के बीच में या फिर इस डिवाइन मैरिज के बीच में एंसेस्ट्रल कर्मा आ रहा है, ठीक है। एंसेस्ट्रल कर्मा, ठीक है। आप में से काफ़ी सारे लोगों को एंसेस्ट्रल कर्मा हीलिंग करने की ज़रूरत है। सबसे पहले आप एंसेस्ट्रल कर्मा की हीलिंग कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं, ठीक है। मेडिटेशन मतलब एंसेस्ट्रल हीलिंग मेडिटेशन कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ बिना आपको किसी की यू नो किसी गुरु के उसमें ही करनी चाहिए, बिना उसके नहीं करनी चाहिए, बिना गाइडेंस के, ठीक है। इस तरीके की चीज़ है। यहाँ पर आ रहा है move inside to bring clarity and insight, ठीक है। इस कनेक्शन में आपको क्लैरिटी इसीलिए नहीं मिली कभी क्योंकि आप दोनों के बीच में एंसेस्ट्रल कर्मा था, ठीक है। एंसेस्ट्रल कर्मा होने की वजह से आपको कभी क्लैरिटी नहीं मिल पाई। नेगेटिव एनर्जीज ने आपको और आपके पर्सन को इस कनेक्शन में कभी क्लियर नहीं होने दिया। इस वजह से यहाँ पर फीनिक्स का मैसेज आया है। इस वजह से यूनिवर्स ने आपको इस कनेक्शन में अवेकन किया है। Third eye activating, listen to your soul's guidance, you are becoming conscious to the inner side, ताकि आप अपने अंदर की आवाज़ सुन सकें, आप अपने अंदर से जुड़ सकें। इसीलिए आपका यहाँ पर थर्ड आई एक्टिवेशन हुआ है और आपके पर्सन का भी हो रहा है, ताकि आप अंदर की आवाज़ सुन सकें और आप आगे बाहर एक्शन ले सकें और आप लोगों के कनेक्शन में जो भी चीज़ें रुकी हुई हैं वो हो पाएँ, ठीक है। यहाँ पर एक डिवाइन मैरिज होनी है, बट यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है आपका एंसेस्ट्रल कर्मा, ठीक है। और ज़रूरी है कि आप लोग आप लोगों को अगर आप बहुत ज़्यादा भ्रमित होते हैं तो आप लोग मेडिटेशन करें, क्योंकि मेडिटेशन आपको क्लैरिटी देगा, मेडिटेशन आपको भ्रमित नहीं होने देगा। क्योंकि बार बार मुझे लगता है जब तक ये कर्मा रिलीज़ नहीं हो जाता है एंसेस्ट्रल कर्मा, तब तक आप लोग इसी तरीके से भटकाव में रहेंगे या बार बार भ्रम में जाएंगे या बार बार आपके अंदर आएगा कि कहीं मैं गलत रास्ते पर तो नहीं हूँ, कहीं मैं गलत इंसान के साथ डील तो नहीं कर रहा हूँ। इस तरह की चीज़ें आपके साथ बार बार हो रही हैं या कुछ लोगों के साथ यू नो कंटिन्यूसली चल रहा है। तो एंजल्स कह रहे हैं किसी वजह से आपसे कहा जाता है ना वर्क कीजिए ताकि आपको अंदर से क्लैरिटी मिले, आप इंट्यूशंस को फॉलो कर पाएँ, ठीक है। और जब आप फॉलो कर पाएंगे ना, आपको प्रॉपर गाइडेंस मिलती जाएगी, आप उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे तो आपका ये एंसेस्ट्रल कर्मा हील हो जाएगा, जिसके बाद आपकी डिवाइन मैरिज हो पाएगी, ठीक है। अदरवाइज तो यहाँ पर जैसे चीज़ें रुकी हुई हैं, ठीक है, आपका पर्सन कुछ कर ही नहीं पाता है, उसने पास्ट में भी कुछ नहीं कर पाया क्योंकि वो यू नो सिर्फ देखता रहता है और बस अपने दिमाग में चीज़ों को सोचता रहता है कि अब वो ऐसा करेगा ऐसा करेगा, लेकिन अब तो ना उसकी स्थिति और ये हो गई है कि उसका कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। एंजल्स इसी तरीके के मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं गाइस। आपसे कितना रेजोनेट कर रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो please like this video और subscribe my channel. Thank you guys.